17 JANUARY 2023 को शनि कुंभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। कुंभ राशि वालों के लिए किस तरह से प्रभाव देखने को मिलेंगे, आज मैं इसी विषय पर आप सभी लोगों से विस्तार में बात करूँगी और ये प्रभाव किस तरह से आप लोगों को देखने को मिलेंगे आने वाले ढाई वर्षों में, क्योंकि कुंभ राशि की जो स्थिति है अभी आपके ऊपर साढ़े साती का मध्य ढैया शुरू होगा और ये सैटर्न आपके जीवन के अलग-अलग क्षेत्रों को भी प्रभावित करेंगे। तो इनके प्रभाव को आप अगर समझ जाते हैं तो बहुत आसानी से आप इनके साथ में टैकल कर पाएंगे। और जो एक नेगेटिविटी होती है या जो एक मन में संशय होती है किसी भी चीज़ को लेकर के, ग्रहों के प्रभाव को लेकर के या शनि ग्रह के प्रति जो एक गलत धारणा है, वो सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे और आसानी से इस ग्रह के जो पॉजिटिव प्रभाव हैं उनको आप ले पाएंगे। ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताऊं उसके पहले मैं अपने सभी व्यूअर्स को बहुत thanks बोलती हूँ आप लोगों के सपोर्ट के लिए। और जो भी नए व्यूअर्स चैनल से जुड़ रहे हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिएगा, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालती हूँ तो आप लोगों को मिल पाए। देखिए, जितने भी कुंभ वाले लोग हैं, आपके लिए शनि आपके लग्न के लॉर्ड होते हैं, जितने भी aquarius वाले लोग हैं, और आप लोग अपने लग्न राशि और चंद्र राशि दोनों से ही मिला करके आप समझ सकते हैं, प्रभाव आपको समान मिलेंगे। शनि चूंकि आपके लग्नेश हैं और लग्न भाव में ही स्थापित हो रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी स्थिति होगी। जब किसी घर का मालिक उसी घर में आ जाता है तो उस भाव को एक मजबूती मिलती है। जितने भी कुंभ वाले लोग हैं, जो पिछला आप लोगों का ढाई साल का टाइम पीरियड रहा होगा, जब ये 17 जनवरी को प्रवेश करेंगे कुंभ में, तो जो पीछे का समय था आपका वो थोड़ा सा दिक्कत वाला रहा था, क्योंकि शनि जब अपने भाव से पीछे के भाव में रहते हैं और बारहवें भाव में होते हैं तो वो टाइम थोड़ा सा आइसोलेशन का, एक तरीके से जो एकांत होता है, अकेलापन होता है, उसको वो जरूर देते हैं। और इसलिए भी आप लोगों ने एक तरीके से एक हर्डल वाला फेस देखा होगा और जो एक मन में कमजोरी आती है या चीजों से हार जाने वाली प्रवृत्ति होती है, ऐसी मना स्थिति से आप लोग गुजरे होंगे।
आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कुछ भी रही हो, आपकी हेल्थ कैसे भी रही हो, किसी भी आप स्तर के व्यक्ति हो, लेकिन ये सारी जो सैटर्न के क्वालिटीज हैं या जो उनका एक रिजल्ट देने का तरीका है ट्वेल्थ हाउस में, उससे आपका कम या अधिक सामना जरूर हुआ होगा। अगर आपकी महादशाएं अंतर्दशाएं अच्छी रही होंगी तो हो सकता है आपने बहुत अधिक इस चीज को नहीं फील किया हो, लेकिन कम या अधिक प्रभाव जरूर देखने को मिला होगा। अब शनि आपके लगन स्थान में आ रहे हैं, ये बहुत अच्छी स्थिति है। और यहाँ पर जो इनको नक्षत्र मिलेंगे वो धनिष्ठा का रहेगा और उसके बाद शतभिषा का रहेगा और पूर्व भाद्रपद, मंगल, राहु और गुरु के नक्षत्रों से ये ट्रांजिट करेंगे। ये टाइम पीरियड इनका लगभग ढाई वर्षों का रहेगा, तो एक नक्षत्र से ये काफी लंबे टाइम तक ट्रांजिट करेंगे। जैसे ये एंटर करेंगे तो इनको जो नक्षत्र मिलेगा वो धनिष्ठा का रहेगा। तो मंगल जो ग्रह है वो आप लोगों के लिए काफी अच्छे भाव, जो आपका टेंथ हाउस है, प्रोफेशन का एरिया है, उसकी लॉर्डशिप इनके पास होती है, मंगल के पास, और आपके थर्ड हाउस को जहां पर मेष राशि होती है। तो ये जो स्थिति है शनि का धनिष्ठा में प्रवेश कर, करना, ये सबसे पहले प्रभाव जो देंगे आपके कर्म क्षेत्र को, प्रोफेशन को ये एक्टिवेट करेंगे। तो कुंभ वाले लोग जो हैं, अगर आपको अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के किसी भी तरह की कुछ दिक्कतें रही हों तो आप इस समय पर अपने कार्य को फिर से शुरू कर सकते हैं, क्योंकि शनि आपके लगन स्थान में बैठ करके आपके तृतीय भाव को, जहां पर मंगल की राशि मेष है और टेंथ एस्पेक्ट से आपके टेंथ हाउस को भी देखेंगे, तो राशि का जो लॉर्ड है शनि, वो तृतीय से, सेवेंथ से और टेंथ से दृष्टि संबंध बनाएगा और जो उसका नक्षत्र है उस भाव को भी वो डायरेक्टली देखेगा। तो आपको शनि यहाँ पर दो तरह से सपोर्ट करेंगे। एक तरीके से शनि बहुत मजबूती के साथ में आपके प्रोफेशन को एक शेप देंगे। तो आप लोग अपने प्रोफेशन के लिए अभी से तैयारी कर लीजिए, जो भी आप बदलाव करना चाहते हैं या जो भी अपने कार्य का विस्तार करना चाहते हैं, इन सारे क्षेत्रों में आपको शनि जरूर सपोर्ट करेंगे। और अपने मन से ये धारणा निकाल दीजिए कि आपकी साढ़े साती चल रही है, मध्य साढ़े साती चल रही है तो आपके लिए दिक्कत होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, शनि बड़े ग्रह हैं, एक राशि में लंबे टाइम तक रहते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ आपको नकारात्मक रिजल्ट ही देंगे, क्योंकि उस भाव में बैठे हैं तो नक्षत्रों के आधार पर ही वो परिणाम करेंगे।
जो शनि का नेचुरल स्वाभाविक जो उनका एक, एक कारकत्व है, जो उनका स्वभाव है, उसका प्रभाव वो देते हैं, उसका रिजल्ट वो देते हैं, वो एक अलग चीज हो जाती है। लेकिन एज अ प्लेनेट जो काम उनको करना है उस काम को भी वो पूरा करेंगे। तो मैं आपको पहले इनके पॉजिटिव चीजों को बताऊंगी कि इनसे आप क्या-क्या फायदे ले सकते हैं। तो जैसे ही शनि आपके प्रवेश करेंगे, आप सबसे पहला काम करिएगा, जितने भी लोग tour, travels, mass media, IT sector, किसी भी तरह के सेल परचेज से आपका जुड़ा हुआ कार्य है, या आप कोई मल्टीनेशनल कंपनी में इंजीनियर हैं, कोई भी आप डाटा एनालिटिक का काम कर रहे हैं, आपका व्यापार है, बिजनेस है, इन सारे क्षेत्रों से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, या आपका टूर, ट्रेवल्स, किसी भी तरह का ट्रांसपोर्ट रिलेटेड कुछ काम है, क्योंकि शनि लोहे को भी दिखाते हैं, तो इन सारी चीजों को वो एक्टिवेट करेंगे। आपके तृतीय भाव के ऊपर दृष्टि डाल करके तीसरे भाव से संबंधित जितने भी कार्य हैं उनमें वो आपको सपोर्ट करने का प्रयास करेंगे। भले यहाँ पे इनके शत्रु की राशि है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। शनि आपके तीसरे भाव पर देख करके, दृष्टि डाल करके आपके अंदर पराक्रम करने की प्रवृत्ति को बढ़ाएंगे। तो इस समय पर आने वाला जो टाइम है ढाई वर्षों का, सबसे पहला काम करिएगा, अपने आप को पॉजिटिव बनाइएगा, बहुत ज्यादा प्रयास करना शुरू करिएगा, नए सिरे से कार्यों को आप स्टार्ट करना प्रारंभ करिएगा। तो शनि यहाँ पर आपकी मेहनत बढ़ाएंगे और मेहनत के माध्यम से फिर वो आपके सातवीं दृष्टि डालेंगे आपके सप्तम भाव पे, जो कि आपके व्यापार का होता है, बिजनेस का होता है, यात्राओं का होता है। ये समय आपके लिए व्यापारिक गतिविधियों का रहेगा। ये समय रहेगा जब कुछ लोग मैरिज जैसी चीजों की ओर भी जा सकते हैं या किसी तरह के रिश्ते में आपका इन्वॉल्वमेंट भी हो सकता है, लेकिन व्यापारिक गतिविधियां आप लोगों के लिए सैटर्न यहाँ पर जरूर देंगे। कार्य क्षेत्र के ऊपर दृष्टि डालेंगे तो जितने भी लोग व्यवसाय करते हैं, बिजनेस करते हैं, जो बड़े-बड़े इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग होते हैं, पॉलिटिशियंस होते हैं, जो सोसाइटी में बहुत टॉप पोस्ट पे बैठे हुए लोग होते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर के हों या प्राइवेट सेक्टर को हों के लोग हों, उन लोगों को भी शनि यहाँ पर बहुत अच्छी तरह से सपोर्ट करेंगे। क्योंकि ये जो स्थिति रहेगी, शनि की दसवीं दृष्टि जाएगी जब, तो ये जो दसवां भाव होता है और उनका जो दस, उनकी जो दसवीं दृष्टि होती है वो आपके अंदर कर्म की प्रवृत्ति को बहुत अधिक बढ़ाएंगे। और चूंकि शनि आपके लगन स्थान में आएंगे, कुंभ राशि में आएंगे, आपकी ये शनि की ये मूल त्रिकोण राशि होती है, तो यहाँ पर आकर के सैटर्न का जो काम करने का तरीका होता है उसमें वो रिजल्ट ओरिएंटेड मोड में आकर के कार्य करते हैं। क्योंकि मकर की जो राशि होती है वो कर्म की राशि है, वहां पर शनि पूरी तरीके से काम को करने के लिए प्रेरित करते हैं। लेकिन जब कुंभ में आते हैं तो इनका जो कार्य करने का तरीका होता है या जो इनका रिजल्ट देने का तरीका होता है, यहाँ पर इनका पूरा स्वभाव, इनकी जो टेंडेंसी है उसमें एक तरह का चेंज आता है।
मंगल के नक्षत्र से जाएंगे तो आप लोगों के लिए जिन भी लोगों का कार्य कहीं कंस्ट्रक्शन से जुड़ा हुआ है, सिविल इंजीनियर्स हैं या मैकेनिकल इंजीनियर हैं, कोई भी आप रियल एस्टेट से जुड़े हुए हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, इंटीरियर डेकोरेटर का कार्य करते हैं, आपके पेट्रोल पंप, रिफाइनरीज, जमीन के अंदर से जुड़े हुए जितने भी मिनरल्स होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं, उन सारे इस्पात है, आयरन से रिलेटेड चीजें हैं, आयरन जो इंडस्ट्रीज होती हैं, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज, मिल, इन सारे क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को शनि यहाँ पर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देंगे। आपके प्रोफेशन को ये बढ़ाएंगे, आपकी मेहनत को बढ़ाएंगे, जर्नीज कराएंगे जिसके माध्यम से आपके प्रोफेशन का विस्तार कराएंगे। ये सारे रिजल्ट्स आपको सैटर्न आने वाले टाइम पीरियड में देंगे। देखिए, शनि लगन स्थान में जब बैठेंगे तो ये आपके अंदर जहां कार्यों को लेकर के एक जुझारूपन देंगे, आपका जो माइंड है, जो आपका सोचने का तरीका है, उसमें थोड़ा सा प्रॉफिट जो गेन्स होते हैं उनको प्राप्त करने की आपकी टेंडेंसी बढ़ेगी। आप अपने हर एक चीज से, आप अपनी हर एक एक्टिविटीज से चीजों को जो प्राप्त करने का प्रयास होता है, तरीका होता है, आपका जो पूरा फोकस है उस ओर बढ़ेगा। यहाँ पर आपकी जो लालसा होगी वो कैसे न कैसे करके प्राप्तियों की ओर होगी। तो शनि आपको यहाँ पर हेल्प करेंगे। जितने भी लोग किसी भी तरह के पढ़ाई से, जो स्टडीज वाले एरियाज होते हैं, जैसे जो बड़े-बड़े रिसर्चर होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, उन क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को भी सैटर्न यहाँ पर बहुत लाभ देंगे। जो लोग एनजीओ से जुड़ करके कार्य करते हैं, गवर्नमेंट में बड़े-बड़े पदों पर हैं, जितनी भी संस्थाएं होती हैं जो कि नॉर्मल व्यक्तियों के लिए, पब्लिक के वेलफेयर के लिए होती हैं, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए लोगों को भी शनि बहुत यहाँ पर लाभ देंगे। लेकिन आपको एक चीज का ध्यान भी रखना रहेगा, शनि जहां आपके कार्यक्षेत्र में सपोर्ट करेंगे, ये तो इनके रिजल्ट्स के हैं जो कि इनको देने हैं आपके नेटल चार्ट के अकॉर्डिंग। लेकिन दूसरी चीजें आपको और भी ध्यान रखनी है, जो कि शनि जब यहाँ पर बैठे हुए रहेंगे लगन स्थान पर 17 जनवरी से, तो उसी टाइम पर जो आपके गुरु प्लेनेट रहेंगे 22 अप्रैल 2023 तक आपके धन भाव में रहेंगे। तो सैटर्न को इनडायरेक्टली गुरु का भी सपोर्ट मिलेगा, क्योंकि गुरु आप लोगों के लिए सेकंड हाउस धन के मालिक हैं और आपका जो लाभ भाव है, ग्यारहवां भाव है, उसके मालिक हैं। इन दोनों की लॉर्डशिप लेकर के गुरु आपके बारहवें भाव में बैठे रहेंगे और छठे से, आठवें से और दसवें से एक संबंध बनाएंगे। तो शनि को जो रिजल्ट्स देने हैं उसमें गुरु भी बहुत हेल्प करेंगे, क्योंकि गुरु आपके धन के मालिक हैं। शनि आपको लाभ देने के लिए, आपके कार्यों के रिजल्ट्स देने के लिए लगन स्थान में आए हैं, प्रोफेशन को एक सपोर्ट दे रहे हैं। तो साथ में जो गुरु हैं जो कि आपके लिए धन से संबंध बना करके बैठे हुए हैं, 22 अप्रैल तक आपको वो भी बहुत ज्यादा सपोर्ट करेंगे। तो दोनों का जो एक कंबाइंड इफेक्ट होगा आपके व्यापार को, बिजनेस को, पैतृक संपत्ति को, प्रोफेशन वाले एरिया को, जो भी लोग डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, जो लोन लेने देने का कार्य करते हैं या किसी भी तरह के जो बड़े बड़े सर्जन्स हैं, लॉयर्स हैं, इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़े हुए जो लोग हैं या जो भी लोग गुप्तचर विभाग में कार्य करते हैं, उन सभी के लिए बहुत अच्छी स्थितियाँ बनेंगी। जो जजेस होते हैं, लॉयर्स होते हैं, बड़े बड़े जो प्रोफेसर प्रोफेसर्स होते हैं, एजुकेशन के फ़ील्ड से जुड़े होते हैं, जो लोग प्लानर होते हैं, नीति का निर्माण करते हैं, जो बड़ी बड़ी प्लानिंग करते हैं, ऐसे सारे क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को शनि बहुत अधिक लाभ देने जा रहे हैं। अब कुछ ऐसी चीजें भी मैं आपको बताना चाहूँगी जिससे आप समझ पाए कि सैटर्न जो रिजल्ट देंगे, इसमें जो आपके धनेश हैं और आयेश हैं वो किस तरीके से इनडायरेक्टली शनि को प्रभावित करेंगे। 22 अप्रैल को जब गुरु आपके तृतीय भाव में आ जाएँगे तो ये वापस आपके कम्युनिकेशन, आपके व्यापार, बिजनेस और फाइनली आपके जो ओवरऑल इनकम है उसको ये बांधने का कार्य करेंगे। तो लग्न में बैठ करके शनि आपके मेहनत पराक्रम को बढ़ाएँगे, गुरु आपको सपोर्ट कर देंगे तो आपका व्यापार, बिजनेस, ये सारी चीजें बढ़ेंगी, कर्म वाला एरिया आपका एक्टिवेट होगा और इन दोनों बड़े ग्रहों के सपोर्ट से आपके लिए इनकम की प्राप्तियाँ होंगी। इस चीज का आप लोग जरूर फायदा लीजिएगा। शनि के उन चीजों की बात करते हैं जो आपके आपको थोड़े से नेगेटिव रिजल्ट्स दे सकते हैं या जिन चीजों की आपको केयर करनी होगी, सावधानी रखनी होगी। देखिए, जब शनि आपके लगन स्थान में आएँगे, कुंभ की राशि है, तो आप लोग वैसे भी थोड़ा सा फिलोसफर टाइप के होते हैं, सीरियस स्वभाव के होते हैं। आपका जो बेसिक नेचर होता है लिखने पढ़ने वाला, बहुत डेप्थ में जाकर के चीजों की एनालिसिस करना, इस तरह का आपका मूल स्वभाव होता है। बाकी ग्रहों का भी प्रभाव पड़ता है उससे व्यक्ति का जो ओवरऑल एक रिजल्ट है, पर्सनालिटी है, उसके ऊपर भी परिणाम में परिवर्तन आता है। लेकिन शनि लगन में हो करके या लग्नेश हो करके आपको कहीं ना कहीं एक सेंसिटिव पर्सन बनाते हैं जो कि सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम करता है। क्योंकि शनि जब कुंभ में आते हैं तो जो स्वभाव बनाते हैं व्यक्ति का, वो लोगों की भलाई के लिए काम करना शुरू कर देते हैं। ये शनि की विशेषता होती है कुंभ राशि में आने के बाद। लेकिन इनका जो बेसिक स्वभाव है, जो इनका नेचर है, वो थोड़ा सा शांत नेचर, एक तरीके से आप कह सकते हैं बहुत स्लो, बहुत ठंडे, बड़े एकांत प्रिय ग्रह हैं। तो ये समय रहेगा जब आप सारे कार्यों को करते हुए कहीं ना कहीं आपके अंदर एक तरह का अपने आप में जो लोगों से कट करके रहने की प्रवृत्ति होती है, उस तरह की मनःस्थिति भी बनेगी। हालाँकि शनि यहाँ पर बैठ करके आपके लिए शश नामक महापुरुष राजयोग का भी निर्माण करेंगे। तो ये समय आप लोगों को समाज में बहुत नेम फेम प्रसिद्धि स्थापित करने का भी कार्य करेगा। लेकिन साथ ही साथ चूँकि शनि थोड़े से आइसोलेशन वाले ग्रह हैं, तो ये आपको अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं एक इंट्रोवर्ट माइंडसेट देंगे, तो उसके साथ आपको संभाल करनी है कि कैसे आप उसको ट्रीट करते हैं इस नेचर को अपने। शनि आपके तृतीय भाव के ऊपर जब दृष्टि डालेंगे तो ये जो एरिया होता है आपके कम्युनिकेशन का होता है, आपके करीबियों का, मित्र जो होते हैं आपके, जो आपके सिबलिंग्स होते हैं, आसपास के लोग होते हैं, या जो आपके ऑनलाइन फ्रेंड्स होते हैं, उन लोगों का ये एरिया होता है। तो थोड़ा सा आप अपनी कम्युनिकेशन का ध्यान दीजिएगा कि जो भी आप बातचीत करते हैं किसी से, उसमें बहुत ज़्यादा एक तरीके से नीरसता नहीं होनी चाहिए। एक इंटीमेसी हो, एक लगाव हो कि आप किसी से बात कर रहे हैं तो उसमें एक तरह का एक अच्छा सा कम्युनिकेशन डेवलप होना चाहिए। आपकी वाणी में किसी भी तरह का तीखापन या जो एक किसी को चुभ जाने वाली बात होती है, उस चीज से आप बचाइएगा, क्योंकि शनि तृतीय भाव को देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा वाणी में जो है नीरसता या ठंडापन दे देते हैं। तो ऐसा जो जातक होता है उसका बोलने का तरीका इतना शांत या इतना आप उसको कह सकते हैं कि इतना मनहूस सा होता है कि लोग उससे बात करना नहीं पसंद करते हैं। ये शनि के वाणी सेकंड या थर्ड से जब ये कनेक्शन बनाते हैं तो ऐसी प्रवृत्ति व्यक्ति की जरूर हो जाती है। तो थोड़ा सा आप अपनी बातचीत को अच्छे से करिएगा लोगों के साथ, तो आपको और भी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। शनि आपके व्यापार के भाव को देखेंगे। देखिए यहाँ पर जब इनकी दृष्टि जाएगी तो ये आपके जीवन साथी का भाव होता है और यहाँ पर सूर्य की राशि पड़ती है। तो शनि का जो स्वभाव है ये चूंकि ये बड़े नीरस और बहुत ही एकांत प्रिय ग्रह होते हैं, तो आप अपने लाइफ पार्टनर और बिजनेस पार्टनर के साथ थोड़ा सा संबंध अच्छा बना करके रखिएगा, विशेष रूप से अपने जीवन साथी के साथ में। इस टाइम पीरियड में ऐसा ना हो कि आप काम करने के चक्कर में अपने पार्टनर को इग्नोर करने लगें या उनके साथ किसी तरह की बिटरनेस नहीं बढ़ने पाए, ये भी आपको ध्यान रखना रहेगा। हालांकि आपको कोई यहाँ पर मेजर दिक्कतें नहीं होंगी क्योंकि गुरु सपोर्ट कर देंगे। 22 अप्रैल के बाद गुरु आपके सेवेंथ हाउस के ऊपर अपनी फिफ्थ एस्पेक्ट डाल करके आपके मैरिज को, विवाह को और जितनी भी आपके व्यापार बिजनेस से जुड़ी हुई गतिविधियां हैं उनको वो पॉजिटिवली सपोर्ट करते रहेंगे। फिर भी शनि का डायरेक्ट एस्पेक्ट रहेगा तो ये थोड़ा बहुत कभी-कभी पार्टनर के साथ में एक तरह से डिस्टेंस या एक तरह का दूरी, नीरसता, ऐसी चीजें आपके डेवलप कर सकते हैं। शनि की दसवीं दृष्टि जाएगी आपके कर्म क्षेत्र पर, या आपके प्रोफेशन का एरिया होता है, तो आप अपने साथ के लोगों के साथ में जिनके साथ आप कार्य करते हैं उनके लिए आप काफी सपोर्टिंग मोड में रहिएगा। विशेष रूप से जो बड़े-बड़े लोग हैं जिनके अंडर में लोग कार्य करते हैं, ऑफिस का जो पूरा माहौल होता है या जो आपकी कंपनी है, फैक्ट्री है, जो भी आप व्यक्तिगत कार्य कर रहे हैं, वहां पर अपने कर्मचारियों का बहुत केयर करिएगा, उनका बहुत ज्यादा आप ध्यान रखिएगा, उनसे अलग हटने का प्रयास मत करिएगा। जितना ज्यादा आप उनके साथ इन्वॉल्व हो करके उनको अपने फेद में लेकर के, विश्वास में लेकर के काम करेंगे, शनि आपको उतना ही अच्छे रिजल्ट्स देंगे। क्योंकि शनि आपके लिए दो तरह से कार्य करें, कार्य करेंगे। एक तो अपने जो रिजल्ट्स उनको देने हैं वो भी देंगे, साथ में वो अपने स्वभाव से जुड़ी हुई जो उनकी स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है उसके अनुसार भी आपके ऊपर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो शनि की जो पॉजिटिव चीजें हैं उसको आप जरूर लेने का प्रयास करिएगा, और शनि की वो नेगेटिविटी जो आपके रिश्तों को प्रभावित करेगी वहां पर आप थोड़ा खुद को संभाल लीजिएगा या उसके अकॉर्डिंग आप रिएक्ट करिएगा, इस तरह से आप समझिएगा।
इस तरीके से अगर देखते हैं, शनि जब आपके कुंभ में प्रवेश करेंगे तो मंगल के नक्षत्र धनिष्ठा से प्रवेश करने पर तो ये आपके लिए प्रोफेशन को हंड्रेड परसेंट बढ़ाएँगे, उसमें कोई भी संशय नहीं है। और जब ये शतभिषा के नक्षत्र से जाएँगे, हालाँकि काफी लंबा टाइम पीरियड है, ढाई वर्षों का ये समय रहेगा और इसी में ये मार्गी भी होंगे, फिर बीच-बीच में ये वक्रे भी होते रहेंगे, तो उनके जो रिजल्ट्स होंगे वो भी अपना प्रभाव डालेंगे। लेकिन शनि जब यहाँ पर वक्रे भी होंगे तो इनकी जो प्रभाव देने की क्षमता रहेगी वो आपके मोस्ट, आपके लगन भाव से ही इनका संबंध बना रहेगा, तो ऐसे कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी। और जब ये राहु के नक्षत्र से होकर के जाएँगे तो चूँकि राहु भी सैटर्न के अकॉर्डिंग ही कार्य करता है, तो वो समय भी आप लोगों को लाभ देने का ही कार्य करेगा। आपके नेटल चार्ट में जहाँ पर राहु बैठा हुआ होगा आप उस हाउस को जरूर चेक कर लीजिएगा। जब शनि राहु शतभिषा के नक्षत्र से जाएँगे तो राहु जहाँ बैठा है उस भाव का भी परिणाम आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जब ये गुरु के नक्षत्र से जाएँगे पूर्वा भाद्रपद, जो कि लगभग आखिरी टाइम पीरियड रहेगा, तब ये आपके लिए आपके धन को बढ़ाने का कार्य करेंगे, क्योंकि आपका सेकंड हाउस और आपका इलेवेंथ हाउस दोनों ही गुरु के अधीन है, दोनों का ही परिणाम गुरु को देना होता है। तो शनि की कुंभ राशि में जो प्रवेश करने की स्थिति है आप लोगों के लिए आपके प्रोफेशन में भी सपोर्ट कर रही है और आपकी ओवरऑल जो आर्थिक लाभ की स्थितियाँ हैं उसको भी ये आपको देने का पूरा प्रयास करेगा। थोड़ा आप लोग देख लीजिएगा कि आपकी महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा क्या चल रही है, क्योंकि उसका भी प्रभाव रहेगा। ये तो ट्रांजिट में आए हुए हैं ग्रह आपके लगन स्थान में, लेकिन ये हर तरह से निकल करके आ रहा है कि शनि लग्न स्थान में आकर के आपके कर्म क्षेत्र को भी मजबूत करेंगे और कहीं ना कहीं से ये आपके लिए आय के जो सोर्सेज हैं उसको भी ये देने का कार्य करेंगे। मतलब कि जो आपकी ओवरऑल इनकम होने जा रही है उसमें आपको एक ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो जितने भी कुंभ वाले लोग हैं, चूँकि आप लोगों की साढ़े साती का ये मध्य पीरियड है, तो आप लोग अपने मन में नेगेटिव धारणा बिल्कुल मत बनाइएगा कि साढ़े साती की वजह से आपको दिक्कतें मिलेंगी। बल्कि मैं ये कहूँगी कि जो पिछला ढाई वर्ष रहा है, जब शनि आपके बारहवें भाव में थे, वो पीरियड जरूर आपके लिए कुछ आइसोलेशन का, एकांत का, एक तरीके का फ्रस्ट्रेशन वाला समय हो सकता है। लेकिन लगन स्थान से आएँगे शनि तो इतना आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन ये जरूर है चूँकि यहाँ पर आपके नेटल के मून रहेंगे, तो अब आपको एक चीज का दूसरा, दूसरे तरीके से भी आप इसके रिजल्ट को समझिएगा कि शनि जहाँ आपके लिए प्रोफेशन को बढ़ाते रहेंगे, इनकम जनरेट करते रहेंगे, वहीं पर साथ-साथ चूँकि चंद्रमा से इनका एक कनेक्शन बनेगा, नेटल के चंद्रमा से इनका कनेक्शन बनेगा, तो जो आपका मन है, जो आपका थॉट प्रोसेस है, उसमें एक तरीके का डिप्रेशन, डिप्रेशन मीन्स कि शनि स्लो प्लेनेट है, नीरस है, और जो उनका बेसिक स्वभाव है वो कहीं ना कहीं जो एक तरह से दुख एकांत या जो भी आप पीड़ा से जुड़ करके कह सकते हैं, वो उनके कहीं स्वभाव में होता है। तो चंद्रमा से जो इनका रिलेशन बनेगा तो ये आपके मन को थोड़ा सा व्यथित करने का काम करेंगे। जो आपके फैमिली का, के अंदर का टोटल सुख होता है, चाहे वो आपकी माँ हो, घर का जो डोमेस्टिक एरिया का सुख होता है, उन चीजों के सुख को आपको ये कम महसूस करने देंगे। मतलब इनका पूरा प्रयास रहेगा कि ये आपके मन को थोड़ा सा दुखी करें या उसमें एक तरीके की उदासीनता पैदा करने का कार्य शनि करने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पर आपके लिए ये जरूरी हो जाता है कि शनि के लाभ को तो आप लीजिए, लेकिन साथ में जो चंद्रमा है, जो मून है, उसके लिए आपको थोड़ा मजबूती देनी होगी। मतलब कि इस टाइम पीरियड में आपको अपने मन को स्ट्रेंथ देनी है, चंद्रमा को स्ट्रेंथ देनी है, आपको अपने मन को बहुत मजबूत बनाना है। तो मैं आपको भी रेमेडीज भी बताती हूँ जिससे आप अपने चंद्रमा को मजबूत करेंगे तो आपको शनि उदास नहीं होने देंगे, निराश नहीं होने देंगे। शनि पूरा प्रयास करेंगे, लेकिन जब आपका मन पॉजिटिव रहेगा, आपके मन में हिम्मत रहेगी, आप अपने मन को अपने कंट्रोल में कर पाएंगे, अपने बुध को, मरकरी को, क्योंकि मरकरी इंटेलिजेंस होता है। जब आप चीजों को बुद्धि से सोचना शुरू करेंगे तो जो एक उदास वाला जो एक फेज होगा, मतलब कि जो एकांत वाला, उदास वाला, क्योंकि शनि चंद्रमा के साथ में इस तरीके से संबंध बना के कहीं ना कहीं आपको अंदर ही अंदर अकेलापन देने का काम करेंगे या ऐसा फील महसूस कराने का कार्य कर सकते हैं। लेकिन आप जब अपनी बुद्धि से सोचेंगे, अपने मन को मजबूत करेंगे, तो शनि का जो ये नेगेटिव साइड होता है उससे आप आसानी से फाइट कर जाएंगे। तो आप लोगों के लिए जो स्थितियां बन रही हैं पूरे ढाई वर्षों के लिए, आपको ये आर्थिक लाभ दिलवाएंगे, प्रोफेशन में आपको बहुत अच्छे से स्थापित करेंगे, व्यापार, बिजनेस, इन सारी चीजों की ये बढ़ोतरी करने जा रहे हैं। लेकिन थोड़े से आप उपाय जरूर करिएगा जिससे आप शनि के सारे अच्छे परिणाम को ले पाएं और जितने भी नेगेटिव ये रिजल्ट्स दे सकते हैं इमोशनल लेवल पर, मेंटल लेवल पर, क्योंकि शनि जो भी प्रभाव देंगे नेगेटिवली वो आपको बाहर से नहीं पता चलेंगे, बाहर से तो चीजें आपको प्राप्त होती रहेंगी, ये मन के तल पर, भावना के तल पे आपको थोड़ा बहुत अंदर से कमजोर करने का काम कर सकते हैं। तो वहां पर आपको स्ट्रेंथ देनी है चंद्रमा को। देखिए, चूंकि आपके लग्नेश ही होते हैं शनि, तो पहला काम आप ये करिएगा कि शनि को मजबूत करिएगा। इसके लिए आप पूरे वर्ष आने वाले, यहाँ मैं तो कहूंगी कि आप थ्रू आउट लाइफ शनि को स्ट्रॉन्ग करिए, क्योंकि आपके लग्नेश हैं तो आप हमेशा शनि के मंत्रों का जप जरूर किया करिए। बहुत जो साधारण मंत्र होता है, बहुत आसान होता है, ओम शम शनैश्चराय नमः, इसका आप डेली 108 बार जप कर लिया करिए। इससे आपके शरीर को भी ताकत मिलेगी और आपके ग्रह को भी मजबूती मिलेगी। दूसरा, आप जब भी शनिवार आता है, अमावस्या आती है, तो आप प्रयास किया करिए कि कोई भी आपके आसपास जरूरतमंद हो, कोई व्यक्ति हो जिसको मदद की जरूरत हो, उन्हें आप खाने की कोई भी चीज दीजिए, चाहे आप तेल का दान करिए, उड़द का, काले रंग के जो भी कपड़े होते हैं, कंबल है, कोई भी जिसमें ग्रे शेड हो, ब्लैक कलर, थोड़े से जो डल शेड की चीजें होती हैं, उनको आप दान कर दिया करिए। इससे आपके शनि को मजबूती मिलेगी और शनि के अंदर जो भी थोड़े बहुत नेगेटिव रिजल्ट देने की क्वालिटी होगी आपके नेटल चार्ट के अनुसार, उसमें भी आपको रिलीफ होता रहेगा। शनि मंदिर जा सकते हैं तो ठीक है, अगर नहीं जा सकते कोई बात नहीं, लेकिन आप शनि मंत्र का जरूर जप करिए। ये जो मंत्र जाप रहेगा ये आपको बहुत स्ट्रेंथ देगा। सबसे अच्छी रेमेडी होती है मंत्रों का जाप करना। इसके बाद आप शनिवार अमावस्या को दे दीजिए। आप कभी जो नारियल होता है उसको भी प्रवाहित कर सकते हैं, क्योंकि शनि राहु दोनों कंबाइंड एक जैसे ही कार्य करते हैं। और इस तरह से आप जो आपके यहाँ के स्वीपर हैं, कार्य करने वाले हैं, जो रोड साफ करते हैं, कचरा वगैरह ले जाते हैं, उन लोगों को आप डायरेक्टली इनडायरेक्टली थोड़ा बहुत फाइनेंशियल सपोर्ट कर दिया करिए, या उनको कभी खाने पीने की चीजें दे दीजिए। इस तरीके से दीजिए कि उनको मिल भी जाए और उनको एहसास भी ना हो कि आप उनकी मदद कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप उनको एहसास करा के देंगे तो कहीं ना कहीं शनि प्लेनेट <laughs> बहुत रिस्पेक्ट वाला ग्रह है, तो मतलब आपको दान करना है लेकिन जताना नहीं है, इस तरीके से आप समझिए। तो इससे आपके शनि को ताकत मिलेगी। इस समय पर आप चंद्रमा को जरूर मजबूत करिएगा, विशेष रूप से जो आने वाला ढाई वर्ष है, 17 जनवरी से लेकर के 2025 तक का टाइम पीरियड है, आप अपने मून को बहुत स्ट्रांग करिएगा। इसके लिए आप शिव के मंत्र जो हैं, चाहे ओम नमः शिवाय है, ओम सोम सोमाय नमः है, इन दोनों में से कोई भी, या तो आप चाहें तो दोनों ही मंत्र जप कर सकते हैं जैसा आपके पास समय हो। हालांकि ये सारे मंत्र जाप करने में मुश्किल से 3-4 मिनट लगते हैं, इससे ज्यादा नहीं लगता है। और चंद्रमा के मंत्रों का जाप करिएगा। जो आपकी माँ है उनकी बहुत ज्यादा केयर करिएगा, उनको बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। कहीं भी आपकी मदर हो, आप उनको इमोशनली और फाइनेंशियली एक रिस्पेक्ट, उनका सपोर्ट, केयर ये जरूर करिएगा। डायरेक्ट चंद्रमा माँ ही होती है और माँ जैसे जितने रिलेशन है उनका भी आप ध्यान रखिएगा। पानी बिल्कुल अपव्यय मत करिएगा, जो पानी होता है उसको फालतू का खर्च मत करिएगा। शिव के मंत्रों का जाप करिए। और सबसे बेस्ट है कि अगर आपके घर में शिवलिंग आप रखते हैं, छोटे से एक शिवलिंग रख लिया करिए और उसको डेली पूजा करते टाइम सिंपल जो जल होता है, चाहे तो आप उसमें थोड़ा सा दूध भी डाल सकते हैं, अगर नहीं डालना है तो आप केवल जल से ही शिव भगवान के ऊपर चढ़ा दिया करिए और ओम नमः शिवाय बोलते हुए उनको चढ़ाइए और अक्षत चढ़ा दिया करिए। ये दो काम अगर करेंगे तो आपका चंद्रमा हमेशा आपको साथ देता रहेगा, क्योंकि चंद्रमा मन है और मन मजबूत होता है तो सारा काम अपने आप ही अच्छा होने लगता है।
देखिए, आप अपने मरकरी को भी स्ट्रॉन्ग करिएगा, क्योंकि जब आपका बुध अच्छा रहेगा तो आप अच्छे तरीके से निर्णय कर पाएंगे, सोच समझ पाएंगे। तो मरकरी के लिए अगर आप चाहें तो ओम बुम बुधाय नमः इसका मंत्र जाप कर सकते हैं, और अगर नहीं भी आप मंत्र जाप करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे मैं तो कहूंगी कि आप बुध के जरूर मंत्र जाप किया करिए, क्योंकि बुध आपकी बुद्धि का भी मालिक है, फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है। तो अगर आप इसको स्ट्रॉन्ग करेंगे तो ये भी आपके लिए मानसिक स्थिरता देने का कार्य करेंगे। जो भी आपके डिसीजंस होंगे वो गलत नहीं जाएंगे। तो चंद्र और बुध को जरूर स्ट्रॉन्ग करिएगा इस टाइम पीरियड में, और शनि का, ये तीनों ही ग्रहों के मंत्र जाप, शनि, चंद्र और बुध आपके आने वाले ढाई वर्षों में आपको कार्यक्षेत्र में भी स्थापित करेगा, मानसिक रूप से आपको पीड़ित नहीं होने देगा, और जो आपके डिसीजंस है, निर्णय है, उनको भी ये गलत नहीं होने देगा। इस तरीके से जितने भी कुंभ वाले लोग हैं, आप अपने सैटर्न के इस ट्रांजिट का फायदा लीजिए और बिल्कुल भी नहीं डरिएगा। अपने मन से ये भावना निकाल दीजिए कि निकाल दीजिए कि साढ़े साती का मध्य है तो कोई तकलीफ होगी। तकलीफ अपनी जगह चलती रहती है और जो कार्य होते हैं वो अपनी जगह चलते रहते हैं। तो आपका मोटिव ये होना चाहिए कि प्लेनेट तो जो करने के लिए आया है वो करेगा ही, उससे आप कितना ज्यादा मैक्सिमम फायदा ले सकते हैं, ये आपका उद्देश्य होना चाहिए। तो मैं, मैं जितना समझ पा रही हूँ, मेरी जो इस सैटर्न के एनालिसिस है कुंभ राशि में आने की, ये आपके लिए लाभ देंगे, प्रोफेशन में लाभ देंगे, आपके व्यापार को लाभ कराएंगे। और नक्षत्रों से संबंध बना करके ये आप लोगों के लिए जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, व्हीकल, जो लोग रियल एस्टेट से जुड़े हैं, फाइनेंस से जुड़ा हुआ जिन लोगों का कार्य है, प्रोफेसर्स हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जुड़े हुए हैं, किसी भी तरह के धर्म गुरु हैं, इन लोगों के लिए बहुत अच्छा करेंगे। जो लोग विद्यार्थी, जो लोग हायर स्टडीज करना चाहते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, जो उच्च शिक्षा से जुड़े हुए जो लोग हैं, उनके लिए बहुत लाभ देंगे। ये शनि जो है जाते जाते जब ये 25 के करीब 2024-2025 के टाइम पीरियड में, पीरियड में आप लोगों को यात्राएं भी करवाएंगे, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल कराएंगे। हो सकता है उस टाइम पीरियड में आप लोग अपने बिजनेस से या पढ़ाई के लिए किसी भी कारण से फॉरेन ट्रेवल करें, बहुत अच्छे अच्छे भी रिजल्ट्स देंगे। तो डरना नहीं है, और जो कुछ मैंने अभी बताया आपको उसको उसी तरह से आप फॉलो करिए और अपने नेटल चार्ट को जरूर स्ट्रेंथ ताकत दीजिएगा, उसको मजबूती दीजिएगा। देख लीजिए कि आपके कुंडली में शनि कहाँ पे बैठे हुए हैं, क्योंकि आपके लग्नेश है ना, आपका नेटल चार्ट ही आपको रिजल्ट देगा। तो अपने, अपने जन्म का जो चार्ट है, लगन कुंडली है, चंद्र कुंडली है, वहां पर आप विशेष रूप से देख लीजिएगा कि आपके शनि छह आठ बारह भाव में तो नहीं गए हैं। अगर छह आठ बारह भाव में गए होंगे तो आप जब ये मंत्र जाप करेंगे और दान करेंगे तो शनि को ताकत मिलेगी। तो डरना बिल्कुल नहीं है। अगर आपके नेटल चार्ट में अच्छे से बैठे होंगे शनि, कहीं केंद्र त्रिकोण में अच्छे भाव में बैठे होंगे, तो वो आपको बहुत अच्छे परिणाम भी देंगे। आशा कर रही हूँ कि इस शनि के प्रभाव को आप लोग समझ पा रहे होंगे। और वीडियो थोड़ा बड़ा भी हो जाता है तो आप लोग उसको चाहे तो फास्ट मोड पे करके सुन लिया करिए, लेकिन मेरा प्रयास रहता है कि मैं इस तरीके से बताऊं कि आप वीडियो भले ही बड़ा हो जाए लेकिन आप उसको बहुत अच्छे से समझ पाएं, क्योंकि अगर शॉर्ट में बताना हो तो एक लाइन में मैं एक्सप्लेन कर सकती हूँ, लेकिन फिर फिर आप उसको उतने अच्छे से समझ नहीं पाएंगे, इसलिए मैं इतना विस्तार में बताती हूँ। कई बार लोग बोलते भी हैं कि आप बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा वीडियो बना देती हैं, तो मेरा पर्पज़ है कि मैं जो कुछ बताऊं उसको आपको समझ में आना चाहिए। अगर अगर आप समझ ही ना पाएं, इस एनालिसिस को आप नहीं समझ पाएं, तो फिर मेरा वीडियो देने का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। और मैं आशा करूंगी कि आपको सैटर्न आपके लगन स्थान पर आकर के आपको समाज में बहुत नई फेम प्रसिद्धि दें, स्थापित करें। जैसे ये शशि योग बना रहे हैं कुंभ वालों के लिए, वैसे ही आपकी लाइफ को भी बिल्कुल हर तरह से परिपूर्ण कर दें। मेरी यही ईश्वर से प्रार्थना रहेगी। और अपने सभी व्यूअर्स को मैं फिर से एक बार thanks बोलती हूँ आप लोगों के सपोर्ट के लिए। और जो भी नए व्यूअर्स जुड़ रहे हैं, आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर प्रेस करके रखिएगा आप लोग, जिससे कोई भी वीडियो मैं डालती हूँ तो आप लोगों को पता चल पाया करे। और न्यू ईयर के मैंने सारे वीडियोस बना दिए हैं 23 के, और उसको आप जा करके मेरे जो वीडियो की लिस्ट है, प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो वहाँ पे जहाँ वार्षिक राशिफल लिखा हुआ है उसमें आपको सारे 2023 के मेष से लेकर के मीन लग्न राशि के वीडियोस दिए हुए हैं ईयरली। आप उसको मंथ वाइज भी समझ सकते हैं कि कब क्या-क्या घटनाएं हो सकती हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, नमस्ते।